नाली का कीड़ा कहा, तो दूसरा मुझे गंगू तेली कहने आ गया। इनके एक नेता ने मुझे पागल कुत्ता कहा।
एक तो हम महाराजगंज से इनके साथ जा- आए हैं, कल हमने वहाँ मुलाकात लगाई, जाली से मिलाई हुई है, बिल्कुल छोटी सी जाली से। अब हम यहाँ आए, हमको पाँच मिनट नहीं दिया गया, हमें इनसे बात कैसे होगी? अब मेरे बच्चे, हम लोग महाराजगंज जाकर आए, पर वहाँ पर भी।
अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं शारिब खान। आज पांच बड़ी खबरें आपके लिए लेकर के आया हूं। पहली खबर के अंदर मैं आपको दिखाने वाला हूं और बताने वाला हूं कि कर्नाटक के अंदर जब Congress party की जीत हुई तो आप मेरे साइड में देख पा रहे हैं कि किस तरह से इस्लामिक झंडे को चौराहों पर लगाया गया और साथ ही साथ बजरंग दल की तरफ से और जो असामाजिक तत्व हैं उनके द्वारा इस पर क्या रिएक्शन हुआ, किस तरह से माहौल ख़राब करने की कोशिश की गई। दूसरी वीडियो के अंदर मैं आपको दिखाने वाला हूं कि वहां के जो भारतीय जनता पार्टी के समर्थक हैं और rss bajrangdal के मानसिकता रखने वाले कुछ लोग हैं, उन्होंने किस तरह से इस वीडियो के अंदर ये बताया कि कांग्रेस की जीत के बाद पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लगे। ये वीडियो क्लिप मैं आपको दिखाऊंगा तफसील से, इसके अंदर किस तरह के नारे लग रहे हैं वो चीज़ आप देखना। तीसरी वीडियो के अंदर मैं आपको दिखाने वाला हूं कि गोदी मीडिया की जो पत्रकार है रूबिका लियाकत, जब कर्नाटक के अंदर Congress party की सरकार बनी तो रूबिका लियाकत ने कांग्रेस के एक स्पोक्स पर्सन को बुला करके टीवी चैनल पर उससे क्या बात कही, जिसके बाद Congress party का जो प्रवक्ता था उसने एक ही आंसर में रूबिका लियाकत की जुबान बंद कर दी। चौथी वीडियो मैं उत्तर प्रदेश की आपको दिखाने वाला हूं। इसके अंदर आप देखेंगे कि एक मुस्लिम महिला जो बुर्का पहने हुए है मीडिया के सामने रो रो कर कह रही है कि मुझे और मेरे बच्चों को अपने पति से मिलने के लिए पाँच मिनट चाहिए, लेकिन उत्तर प्रदेश पुलिस के द्वारा, शासन के द्वारा, कोर्ट के द्वारा मुझे अपने पति से मिलने के पाँच मिनट भी नहीं दिए जा रहे हैं। ऐसी जुल्म और जाति हमारे पर क्यों हो रही है? पांचवी वीडियो के अंदर आप देखेंगे कि कर्नाटक के अंदर सन 2020 में आपको याद होगा जिस एजुकेशन मिनिस्टर ने बीसी नागेश ने हिजाब पर बैन लगाया था, उसकी कड़ी हार हुई और उसकी हार होने के बाद उसका क्या हाल हुआ ये चीज़ भी आप देखेंगे कि अल्लाह की लाठी में आवाज़ नहीं होती। जब घमंड होता है ना ताकत का, तब इंसान बड़े-बड़े फैसले लेता है, लेकिन अल्लाह ताकत जैसे देता है ऐसे छीन भी सकता है। ये चार पांच वीडियो क्लिप्स मैं आपको दिखाने वाला हूँ, तफसील से इनके बारे में मैं आपको बताता हूँ। तो चलिए चलते हैं पहली खबर की तरफ। जो साइड में आप मेरे वीडियो देख पा रहे हैं, ये चौराहे पर एक फुवारा टाइप बना हुआ है जहां पर इस्लामिक झंडे को लगाया जा रहा है। ये बात सच है कि वहां पर इस्लामिक झंडे को लगाया गया Congress party की जब जीत हुई, लेकिन साथ ही साथ आप मेरे साइड में ये भी देख पा रहे होंगे कि वहां पर तीन और झंडे लगे हुए हैं। वहां पर हमारे अंबेडकरवादी लोग जो हैं, हमारे दलित भाई जो हैं, उनका झंडा भी लगा हुआ है। वहां पर हमारे हिंदू भाई जो हैं भगवा झंडा भी लगा हुआ है, उसी के साथ साथ इस्लामिक झंडा भी वहां पर लगाया गया है और ये संदेश दिया गया है कि हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई सब आपस में मिलकर के रहना चाहते हैं और अब कभी भी इसको फूट डालने वाले यहाँ पर कामयाब नहीं होंगे। एक और वीडियो आप मेरे साइड में देखिए, रैली जा रही है, यहाँ पर बाइक से रैली निकाल रहे हैं और वहाँ के जो rss bajrangdal के लोग हैं उन्होंने ये वीडियो शेयर करते हुए कहा था कि देखो इस्लामिक झंडे के साथ, पाकिस्तानी झंडे के साथ Congress party की जीत का किस तरह से जश्न मनाया जा रहा है। तो आप इस वीडियो के अंदर भी देख सकते हैं कि यहाँ पर भी भगवा झंडा भी है, यहाँ पर दलित भाइयों का झंडा भी है और यहाँ पे इस्लामिक झंडा भी है। सबको साथ में लेकर के चलने का प्रयास किया गया है और एक अमन का, शांति का माहौल बनाने की कोशिश की गई है कर्नाटक के अंदर, क्योंकि अब तक जो वहां पर नफरत भरी गई थी bajrangdal के द्वारा और असामाजिक तत्वों के द्वारा, उस नफरत को खत्म करने के लिए वहां के लोगों ने ये मुहिम चलाई है कि सभी झंडों को एक साथ लेकर के और सभी धर्मों के लोगों को एक साथ लेकर के रैली निकाली है। अब मैं आपको एक और वीडियो साइड में आप मेरे देख पा रहे होंगे, इस वीडियो की आवाज़ मैं आपको सुनाता हूं, आप ध्यान से सुनना। इस वीडियो के अंदर ये बताया गया है कि जब Congress party की वहां पर जीत हुई तो वहां पर सारे लोग इकट्ठे हो गए मुसलमान, और वहां पर ये नारे लगाए गए कि पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद। और वहां पर पुलिस भी खड़ी हुई थी, पुलिस उनको समझाने की कोशिश कर रही है। ये वीडियो को शेयर किया है bjp का एक बहुत बड़ा अंधभक्त है ट्विटर पे, मैं उसका नाम नहीं लेना चाहूंगा, लेकिन उसने इस वीडियो को ट्विटर पे शेयर करते हुए ये बात फैलाने की कोशिश की कि Congress party सिर्फ और सिर्फ मुसलमानों की है और पाकिस्तान समर्थक है। तो इस वीडियो को आप देखना, इस वीडियो के अंदर जो नारे लग रहे हैं पहले आप उसको सुनिए, फिर मैं आपको बताता हूं इसके बारे में।
ಅದೇ ಅದನ್ನ ಕೇಳ್ಸ ನಮ್ಗೆ ಅರ್ಥ ಆಗ್ತದ, ಬ್ಯಾರೆ ಆಗ್ತದ ಹೇಳ್ತೀನಿ ನಾ. ಇನ್ನ ಇನ್ನು ಬ್ಯಾರೆ ಆಗ್ತದ, ಇನ್ನು ಬ್ಯಾರೆ ಆಗ್ತದ, ಮನಿ ಮುಟ್ಟು ತ್ರಾಸ ಆಗ್ತದ ನಿನಗೆ ಹೇಳ್ತೀನಿ ನಾನು. ಹಾ.
तो दोस्तों इस वीडियो के अंदर शायद आपने ध्यान से नहीं सुना हो, इस वीडियो के अंदर लग रहा है आसिफ सेठ जिंदाबाद, आसिफ सेठ जिंदाबाद। जो वहां के विधायक हैं उनकी जीतने की खुशी में वहां के लोग लगा रहे हैं आसिफ सेठ जिंदाबाद। एक बार और इस आवाज को ध्यान से सुनिए, अब आपकी समझ में आ जाएगा। तो देखा दोस्तों कैसे भ्रामकता फैलाने की कोशिश की गई। अब मैं आपको वो वीडियो क्लिप दिखाता हूं रूबिका लियाकत की। जब Congress party की karnatak के अंदर जीत हुई तो वहां पर एक कांग्रेस के प्रवक्ता हैं, उनको बुलाया गया और उनसे सवाल जवाब के घेरे में उनको जैसे ही घेरने, घेरने की कोशिश की गई वो बंदा भी बहुत ही ज़्यादा तेज़ है, उसने पहले ही सवाल का रूबिका लियाकत को ऐसा जवाब दिया कि वो दंग रह गई और बहुत ही ज़्यादा अफसोसजनक, अफसोस करने वाला चेहरा बना करके रह गई। ये वीडियो क्लिप देखिए आप रूबिका लियाकत की।
जी आपका बहुत बहुत स्वागत है। आपको खूब सारी मुबारकबाद, घनी मुबारकबाद आपने खम्मा गणी भी।
शुक्रिया।
136 सीटें आप लेकर आए, इसके पीछे के सबसे बड़े कारण क्या रहे?
शुक्रिया। मैं अगर आपको सच सच बताऊं तो 50% कांग्रेस का इसमें भूमिका है और 50% नरेंद्र मोदी जी की भी भूमिका है इसमें, नहीं तो इतना अच्छा रिजल्ट हमें नहीं मिलता।
50% नरेंद्र मोदी जी की भूमिका कैसे?
वो जितनी बार वहां गए, जितनी बार उन्होंने वहां मुंह खोला, उतनी हमारी सीटें बढ़ी।
तो इस वीडियो के अंदर Congress party के जो प्रवक्ता हैं उनकी चतुराई देखी आपने। अब वो समझ चुके हैं कि गोदी मीडिया वालों का मुंह कैसे बंद कराना है। अब मैं आपको एक और वीडियो उत्तर प्रदेश की दिखाने वाला हूं, उसके बाद हम कर्नाटक चलेंगे, क्योंकि उत्तर प्रदेश के अंदर ये बहन जिस तरह से मीडिया के सामने रो रही है कैमरे के ऊपर, इसको देख करके हमारे मन में भी बहुत ही दुख प्रकट हुआ और इसको आप लोगों को देखना चाहिए कि ये किस तरह से गुहार लगा रही है कि मुझे और मेरे बच्चों को पाँच मिनट के लिए मेरे जो शोहर हैं उनसे बात करा दी जाए उनकी। इसके शोहर हैं उत्तर प्रदेश के समाजवादी पार्टी के विधायक इमरान सोलंकी। जी हाँ दोस्तों, समाजवादी पार्टी के विधायक इरफान सोलंकी की ये पत्नी है। इरफान सोलंकी से उनकी पत्नी और उनके बच्चों को मिलने के लिए पाँच मिनट का समय नहीं दिया जा रहा है। और इनका साथ ही साथ वीडियो के अंदर यह भी कहना है कि अगर वो जेल चले गए हैं तो क्या उनको अब हम मरा हुआ मान लें? क्या उनसे मिलने का हमारा अधिकार नहीं है? आखिर क्यों हम जगह जगह गुहार लगा रहे हैं अपने पति से मिलने की? हमारे बच्चे रो रहे हैं कि पापा से हमें मिलवाओ, उनसे मिलने नहीं दिया जा रहा। ये वीडियो क्लिप देखिए आप।
तो हम महाराजगंज से इनके साथ जा आए हैं। कल हमने वहाँ मुलाकात लगाई, जाली से मिलाई हुई है, बिल्कुल छोटी सी जाली से। अब हम यहाँ आए, हमको पाँच मिनट नहीं दिया गया, हमें इनसे बात कैसे होगी? अब मेरे बच्चे, हम लोग महाराजगंज जाकर आए, पर वहाँ पर भी मुलाकात बहुत महीन सी जाली से हुई है। कैसे मुलाई होगी बताइए? कैसे यहाँ कोर्ट में भी कह रहे नहीं, एसीएम ऊपर गए वहाँ पर भी मिला, वहाँ तो बिल्कुल अंदर नहीं जाने गए। एसीएम थ्री में गए तो उन्होंने भी हम लोगों को कह रहे अब हम पाँच मिनट मिलवाए। कहाँ जाए बताइए? हम क्या उनको त्याग दें क्या, मरा हुआ समझ लें क्या? इतनी मुश्किल का सामना हमें करना पड़ रहा है। पूरी सर्दी निकल गई, इतनी गर्मी के मौसम में रमजान आ रहे, हम लोग कहाँ जाए बताइए? हमारी परेशानी नहीं दिखती योगी जी को। एक औरत ने झूठ बोला, आग लगा दी, उसके यकीन कर लिया। हम लोग रो रहे हैं, हमारी बात तो यकीन ही नहीं कर रहे हैं वो लोग। हम लोग कहीं भी गुनहगार नहीं, हम लोग के ऊपर सारे मुकदमे।
तो देखा दोस्तों, इस बहन के साथ जो कुछ भी हो रहा है बहुत बुरा हो रहा है, लेकिन मैं आपको एक बात बताना चाहूँगा, समाजवादी पार्टी के जो समर्थक हैं या उनके जो नेता हैं, जब उनके ऊपर बुरा टाइम आता है तो समाजवादी पार्टी उनके साथ खड़े नहीं होती। उत्तर प्रदेश के अंदर जितने भी मुसलमान हैं वो समाजवादी पार्टी में और कांग्रेस में विश्वास रखते हैं, लेकिन वहाँ पर जो वर्चस्व है वो समाजवादी पार्टी का ज़्यादातर रहता है। भारतीय जनता पार्टी के विपक्ष में समाजवादी पार्टी बैठी हुई है, लेकिन आप पिछले 10 साल का रिकॉर्ड उठा करके देख लो, उत्तर प्रदेश के समाजवादी पार्टी के कद्दावर नेता हैं आजम खां और उनका बेटा है अब्दुल्ला आजम। उनकी हाल ही में विधायकी गई है स्वार टांडा विधानसभा क्षेत्र से। उसके बाद वहां पर bjp का एक नया कैंडिडेट विधायक बना है। लेकिन मैं आपको मुद्दा यह है बताने वाला कि समाजवादी पार्टी अपने विधायकों के लिए या अपनी कार्यकर्ताओं के लिए कभी सड़कों पर नहीं उतरती। आप जहन दौड़ा करके देखिए कि उत्तर प्रदेश के मुसलमान जिस तरह से समाजवादी पार्टी को अपना मानते हैं, उस तरह से क्या समाजवादी पार्टी मुसलमानों के साथ खड़ी है? किसी के लिए रोडों पर उतरी है? किसी के लिए बहस की है? किसी के लिए धरना प्रदर्शन किया है? नहीं किया है। ये समाजवादी पार्टी के अंदर सबसे बड़ी कमी है। और इसी के चलते मैं आपको बता दूं कि कल 13 मई 2023 को नगर निकाय चुनाव थे, जहां पर उत्तर प्रदेश के अंदर 200 ऐसे कैंडिडेट थे जो भारतीय जनता पार्टी के समर्थक थे या भारतीय जनता पार्टी के कमल के फूल के निशान पर चुनाव लड़े हैं। नगर निकाय, मुसलमानों की बात कर रहा हूं, 200 मुसलमान। तो भारतीय जनता पार्टी लगातार अब मुसलमानों के अंदर अपनी जगह बनाने की कोशिश कर रही है और समाजवादी पार्टी के अंदर ये कमी है कि वो किसी मुसलमान का साथ नहीं देती जब वो परेशानी में होता है। अब आप लोग ये मत कहने लगना कि मैं भारतीय जनता पार्टी की तारीफ कर रहा हूं और समाजवादी की तारीफ नहीं कर रहा हूं, मैं भारतीय जनता पार्टी का समर्थक हूं, ऐसा नहीं है। मैं तो एक जर्नलिस्ट हूं, जो ओरिजिनल बात है वो मैं आपको बता रहा हूं। अगली खबर की तरफ हम लोग चलते हैं। अगली खबर में आप देखने वाले हैं कि मोदी जी जब कर्नाटक का इलेक्शन हो रहा था उससे पहले वहां पर जाकर के अपनी गालियां गिनवा रहे होते हैं कि Congress party के नेताओं ने मुझे किस किस प्रकार की क्या क्या गाली दी। जरा ये वीडियो क्लिप देखिए, आप इस वीडियो क्लिप को देखना, उसके बाद हम और आप डिस्कस करेंगे।
नाली का कीड़ा कहा, तो दूसरा मुझे गंगू तेली कहने आ गया। इनके एक नेता ने मुझे पागल कुत्ता कहा, तो दूसरा नेता सामने आया और मुझे भस्मासुर की उपाधि दे दी। इनके और एक मंत्री ने मुझे वायरस कहा, तो दूसरे ने दाऊद इब्राहिम का दर्जा दे दिया।
इनके एक नेता ने मुझे हिटलर कहा तो दूसरे ने मुझे बदतमीज नालायक बेटा कहा।
तो देखा दोस्तों, मोदी जी लगातार अपनी सारी गालियां गिनवा रहे हैं कि Congress party के किस नेता ने मुझे क्या क्या कहा, लेकिन उसके बाद भी वहां की जनता ने भारतीय जनता पार्टी पार्टी को बुरी तरह से हरा दिया है। अब जो आप मेरे साइड में वीडियो देख रहे हैं, बीसी नागेश, ये वही एजुकेशन मिनिस्टर हैं केरला के, जिन्होंने हिजाब पर पाबंदी लगाई थी स्कूलों के अंदर, जिनका ये फरमान जारी हुआ था कि स्कूल के अंदर कोई भी लड़की हिजाब या बुर्का पहन करके नहीं आएगी। अल्लाह की लाठी में आवाज़ नहीं होता, ये कहावत आपने सुनी होगी। इस शख्स को देख करके आप इस बात को समझ लीजिए कि वाकई अल्लाह की लाठी में आवाज़ नहीं होता, लेकिन जब पड़ती है ना तो लाल कर देती है, कहीं का नहीं छोड़ती है। जिस समय ये एजुकेशन मिनिस्टर शिक्षा मंत्री के पद पर बैठा हुआ वह व्यक्ति था, उस समय इसने ऐसे गलत फैसले लिए जिसके बाद अल्लाह का गजब इसके ऊपर उतरा और ये शिक्षा मंत्री होते हुए भी बुरी तरह से कर्नाटक के अंदर इसको हार का सामना करना पड़ा। फिलहाल वीडियो देखकर आपको कैसा लगा? अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर ऑल का बटन सेलेक्ट कर लेना। इंशाअल्लाह इसी तरह की और भी बहुत सारी वीडियोस आपके लिए लेकर के आता रहूंगा। मुझे आपकी लोगों की सपोर्ट की ज़रूरत है, सपोर्ट करिए, वीडियो को लाइक करके कमेंट करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए ताकि मेरी वीडियो और ज़्यादा यूट्यूब प्रमोट करे और बाकी लोगों तक भी पहुंचाए। बाकी खुदा हाफिज़, जय हिंद, जय भारत।